Bharat Rising के IPL स्पेशल पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। हमने पार्ट वन इस वीडियो का ऑलरेडी बना लिया है और उसमें हमने बताया है most searched IPL related questions और उनके हमने आंसर्स दिए हैं। वो पॉडकास्ट काफ़ी लंबा हो गया था, इसलिए हम इसे पार्ट टू में कन्वर्ट कर रहे हैं। पार्ट वन की लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगी और हमने डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर दी है, तो प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखिए और इस वीडियो को हम यहाँ से कंटिन्यू करते हैं। ओके प्रसाद, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत सर्च्ड है और वो क्वेश्चन है how has IPL changed cricket?
Yes, IPL ने डेफिनेटली क्रिकेट को चेंज किया है। अब प्लेयर्स को वो जो फाइनेंशियल सिक्योरिटी जो मिलती है, जिसकी वजह से हमारे स्पेशली इंडियन क्रिकेटर्स की मैं अगर बात करूँ तो वो फियरलेस क्रिकेट खेलने लगे हैं। अगर वो भारत भारत के बाहर भी खेलते हैं, स्पेशली भारत के बाहर जब खेलते हैं तो वो एक फियरलेस क्रिकेट खेलते हैं और अपने आप को अपना अपने आप को एक्सप्रेस मैदान में, ग्राउंड में अच्छे से करने लगे हैं। दूसरी बात यह है कि जो अभी इंटरनेशनल क्रिकेट का जो ग्लोबल स्केड्यूल बनता है, ठीक है, तो वो मैं ये कहूँगा कि अगर मैं कहूँगा तो ये ये गलत नहीं होगा कि IPL उस स्केड्यूल को पूरी तरह से डोमिनेट करता है, क्योंकि IPL के जो दो ढाई महीने का जो जो टाइम होता है तो आईपी तो, तो बीस आईसीसी जो है उसे एक स्पेशल you know window देती है उसको अब अपने इस पूरे ग्लोबल ग्लोबल स्केड्यूल में। तो ये एक बहुत बड़ी बात है IPL के नज़रिए से अगर आप देखोगे तो। उसके अलावा अगर आप देखोगे तो बैटिंग बैटिंग की अगर हम बात करें, राइट, तो बैट्समैन अभी अगर कुछ साल पहले अगर आप देखोगे तो कोई भी बॉलर अगर कोई ओवर पिच गेंद करता था, बीट फास्ट बॉलर या बीट स्पिनर, अगर कोई ओवर पिच गेंद करता था तो उसे बैट्समैन उसे कवर ड्राइव मारता था। और जो पुराने कमेंटेटर जैसे कि जेफरी बॉयकॉट कहते थे, right from the text book cricket, ऐसा कहते थे, it's a good stroke right from the text book cricket, वैसे वैसे हमेशा कह कह के उसे तारीफ करते थे। लेकिन अब मायने मायने बदल गए हैं। अगर कोई बॉलर ओवर पिच गेंद करता है तो उसे रिवर्स स्वीप किया जाता है, ना कि कवर ड्राइव किया जाता है, नो डाउट, बट हमने देखा है कि रिवर्स स्वीप से भी चौका बटोरा जाता है।
तो नए शॉट्स का इन्वेंशन हुआ है।
ये नए शॉट्स, मतलब आप देखोगे तो dill scoop, helicopter shot, reverse sweep, switch hit, ऐसे अलग अलग इनोवेटिव शॉट्स का अभी जो है हमें प्रत्यय आता है IPL में अगर आप देखोगे तो। तो इसकी वजह से ये हुआ है कि वनडे क्रिकेट में जो है स्कोरिंग का स्कोरिंग के जो बार्स है जो है वो बढ़ गए हैं, जो है लेवल्स बढ़ गए हैं। मैं अभी रिसेंट एक स्टैट्स पढ़ रहा था, 2023 वर्ल्ड कप जो अभी इंडिया में हुआ, तो उसमें 18 टाइम्स 300 के ऊपर का स्कोर किया गया टीम्स ने।
फोर टाइम्स 350 के ऊपर का स्कोर किया गया टीम्स ने, और थ्री टाइम्स, ठीक है, थ्री टाइम्स 400 के ऊपर का स्कोर टीम्स ने किया था, ठीक है।
वाह
तो इससे पता चल, और, और स्पेशली ये वर्ल्ड कप इंडिया में ही खेला गया और ipl भी इंडिया में ही खेली जाती है, तो इसकी वजह से एक एडेड, एडेड एडवांटेज हुआ बना टीम्स के लिए कि हाई स्कोर वो कर सके, क्योंकि इन कंडीशंस अभी लगभग स-, अभी, अभी ऐसी नहीं एलियन है विजिटिंग टीम्स को, क्योंकि उन्हें पता है कि इंडिया की कंडीशंस कैसी होती है।
राइट राइट राइट
तो बैटिंग के मायने बदल चुके हैं, बॉलर्स के भी स्किल्स में काफ़ी चेंज हो चुका है। अभी बॉलर्स भी अलग-अलग तरीके के स-, अपने, अपने, अपने पे जो बैट्समैन आक्रमण करते हैं तो उस, उस अटैक से या आक्रमण से बचने के लिए वो कई स्लोअर डिलीवरीज का इस्तेमाल करते हैं, या वो लोग, अ, नकल बॉल का इस्तेमाल करते हैं।
right नकल बॉल क्या होता है?
नकल बॉल वो होता है जो आप नॉर्मली अब जब भी अगर आप, अब मेरे हाथ में गेंद नहीं बता देता था कि अगर गेंद आपके हाथ में जब बॉल होती है तो उसकी सीम आपके, आपकी इन उंगलियों में होती है, लेकिन नकल बॉल के दौरान आपके हाथ में जो सीम होती है तो उस वक्त ये आपकी जो दो उंगलियां जो सी-, सीधी होती है तो उसे ट्विस्ट किया जाता है और उसे नकल के ज़रिए से उस, उस बॉल को पुश किया जाता है, तो उसे नकल बॉल
वो इस इससे तो बॉल की स्पीड कम हो जाती होगी।
ये, ये जो है इससे बॉल की स्पीड कम हो जाती है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ नकल बॉल ये करता है कि बैट्समैन उसे, उसे डेसिफर नहीं कर पाता है।
डेसिफर मतलब?
डेसिफर मतलब बैट्समैन उसे पहचान नहीं पाता।
राइट
मतलब अभी समझो फॉर एग्जांपल अगर कोई बॉलर ऑफ कटर डाल रहा है तो वो सीम के ऊपर से ऐसी उंगलियां घुमाता है, या उसे लेग कटर डालना है तो सीम के ऊपर से ऐसी उंगलियां घुमाता है।
श्योर
बट then bowler तब जब नकल बॉल करता है तो उसे अपनी नकल्स को खाली पीछे करता है और बॉलर को जो है सिर्फ सीम दिखाई देती है उसको, और उंगली पीछे होने के कारण उसे पता नहीं चलता कि क्या ये स्लोअर डिलीवरी है क्या, और बॉलर सिर्फ उसे नकल से पुश करता है। और इस नकल बॉल का सबसे, अगर मैं कहूँ सबसे अच्छा अगर एक्सपोनेंट अगर कोई है तो वो भुवनेश्वर कुमार है अभी के, जिसने उन्होंने ये, ये गेंद शुरू की थी।
राइट तो ये इंडियन पर्सपेक्टिव के हिसाब से इंटर कोई इंटरनेशनल क्रिकेटर है जो नकल बॉल बहुत अच्छी फेंकता है?
इंडियन पर्सपेक्टिव से है। अ, मेरे हिसाब से टॉम करन अच्छा न, नकल बॉल डालते हैं इंग्लैंड के, वो भी, अ, न-, नकल बॉल डालते हैं। और अभी तो कई सारे, अ, बॉलर्स अभी कहते हैं, क्योंकि अभी दुनिया भी छोटी हो रही है, इन्फॉर्मेशन छुपी नहीं रहती है। तो अभी स्पिनर्स की बा-, बात करें तो कैरम बॉल, ज-, कैरम बॉल दूसरा, ये कई सारी चीज़ें, दूसरा तो पहले से है, लेकिन कैरम बॉल ये इसका जो एवोल्यूशन है ये, अ, रविचंद्रन अश्विन के थ्रू ये हुआ है।
रविचंद्रन अश्विन
तो बॉलिंग में स्किल्स बड़ी है, बैटिंग में भी अभी काफ़ी स्किल्स अभी अच्छी हुई है। तो इस, इस नज़रिए से अगर हम देखें तो ipl ने जो है, अ, बै-, जो क्रिकेट के जो डायमेंशंस को बढ़ा दिया है, होराइजन्स बड़े बड़े कर दिए हैं।
राइट राइट राइट
तो उस हिसाब से अगर हम देखें, और, और प्लस मैंने जो पहले कहा था कि, कि टी ट्वेंटी जो क्रिकेट है तो उसके स्केड्यूल में ipl को एक, एक स्पेशल विंडो दी जाती है बी सी, आई सी सी की ओर से।
और उसके अलावा अगर मैं देखूँ तो कई सारी कंट्रीज़ है जो अब अब टी ट्वेंटी का पोटेंशियल समझने लगे हैं। तो इसकी वजह से हर एक हर एक टीम आप देखोगे तो अपनी अपनी टी ट्वेंटी लीग अब हब प्लेटफॉर्म पे लेके आए हैं। अभी आप देखोगे तो साउथ अफ्रीका ट्वेंटी अब स्टार्ट हुई है कुछ सालों से, जहाँ पे इंडिया के ही ipl टीम्स वहाँ पे फ्रेंचाइज क्रिकेट खिला रहे हैं, जैसे कि मुंबई इंडियंस केप टाउन है टीम वहाँ पे, या चेन्नई सुपर किंग्स भी की टीम वहाँ पे है, राजस्थान के भी है, पाल रॉयल्स करके उनकी जो टीम है राजस्थान रॉयल्स की।
राजस्थान की भी एक टीम।
तो अभी ये जो ये जो फील्ड है, ये, ये जो टी ट्वेंटी क्रिकेट है, इसे अब धीरे धीरे अभी एक्सप्लोर किया जा रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि अभी भी बहुत कुछ बाकी है और भी एक्सप्लोर होना बाकी है इसमें।
खेलने के लिए तो देखे जाए तो हम दस या बारह ही कुछ इंटरनेशनल कंट्रीज है,
बारह ही इंटरनेशनल, दस से बारह इंटरनेशनल कंट्रीज है। और, और अगर आप आयरलैंड और अफगानिस्तान पकड़े जिसे जिन्हें टेस्ट में टेस्ट स्टेटस दिया गया है, लेकिन उनमें से भी कई सारे प्लेयर्स जो है टी ट्वेंटी में ही ज़्यादातर खेलते रहते हैं। तो अभी भी एक्सप्लोर होना बहुत बाकी है और अगले पाँच साल जो है ये बहुत मज़ेदार होने वाले हैं, मुझे ऐसा।
क्योंकि आई थिंक अभी हम देख रहे हैं कि यूएस में अगला वर्ल्ड कप कुछ हिस्से, कुछ गेम्स वेस्ट इंडीज़ के साथ यूएस में भी होने वाली हैं, तो जिसकी वजह से एक नया मार्केट, नए मार्केट में एंट्री मिलेगी और थोड़ा थोड़ा ये बेसबॉल जैसा भी है तो क्विक फास्ट रन्स बनते हैं इसमें, तो आई थिंक अमेरिकन अमेरिकन्स को शायद ये एक्साइटिंग लग सकता है।
अभी कैसा है कि टी ट्वेंटी क्रिकेट हम हम नॉर्मली जब भी हमारे फैमिली के साथ मूवी देखने जाते हैं, तीन घंटे की मूवी देखने जाते हैं, तो एक एंटरटेनमेंट का एक वेव उसमें होता है। तो उसी तरीके से अब टी ट्वेंटी क्रिकेट को भी देखा जा रहा है, जहाँ पे लोग फैमिली के साथ अपने वाइफ को या बच्चों को लेके जाते हैं या पेरेंट्स को लेके जाते हैं, चलो एक चार घंटे का मैच देख के आते हैं, क्योंकि बीस ओवर का ही मैच है और स्ट्रैटेजिक टाइम आउट अगर आप उसको उसमें अगर आप पकड़ोगे तो वो चार घंटे, चार या साढ़े चार घंटे, चार घंटे का आप पकड़ के चल सकते हो, मैच वो चलता है। तो वो एक वो एक जो है कम समय का जो मैच जो खेला जाता है, राइट, तो इसकी वजह से क्रिकेट में बहुत चेंजेस भी आए हैं, व्यूअरशिप में भी काफ़ी अभी चेंजेस आए हैं और लोगों का जो सोचने का नज़रिया है कि कि you know one day है जो कि आठ घंटे का चलता है, टेस्ट मैच तो पाँच दिनों का चलता है, तो अभी जो है uh, कम टाइम में मैच ख़त्म होती है, तो इससे लोगों को अच्छा भी लगने लगा है वो।
ओके प्रसाद, एक बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मैं आपसे पूछने वाला हूँ अभी। क्रिकेट ipl को एक जनरेशन हो गया है अभी, कुछ पंद्रह सालों से ipl चल रही है। आई थिंक टू थाउजेंड सेवन या एट से ipl चल रही है और और अब ipl ने एक दस साल से ज़्यादा का एरा में हमने देखा है टीम्स कब कुछ बदली हैं, नई टीम्स आई हैं, फ्रेंचाइजीज के नाम बदले हैं, बहुत सारी चीज़ें हुई हैं। लेकिन एक ऐसा भी टाइम था जब पाकिस्तानी प्लेयर्स भी ipl में खेला करते थे। तो क्या ऐसा हुआ था? इस सवाल का जवाब थोड़ा बहुत मुझे पता है, लेकिन अगर आप बताएंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। और ये क्वेश्चन है, why are Pakistani players not playing in IPL और are not allowed to play in IPL?
देखिए, ये जो ये जो पाकिस्तानी प्लेयर्स अगर आप देखोगे तो 2008 का हमारा जो इनॉग्रल एडिशन था तो उसमें पाकिस्तान के प्लेयर्स उसमें शामिल थे, जैसे कि शोएब अख्तर खेला था, सोहेल तनवीर, उसने IPL के उस फाइनल में भी उसने अच्छे परफॉर्म किए थे। पूरे पूरे IPL में इनफैक्ट सोहेल तनवीर अच्छा खेला था। सलमान बट खेला है, यूनिस खान जैसा प्लेयर IPL में खेले हैं। लेकिन और शुरू से ही मतलब IPL के पहले से ही इंडिया और पाकिस्तान के बीच पॉलिटिकल टेंशन्स तो रहे ही है, ठीक है, उसके उसके बावजूद भी पाकिस्तान के प्लेयर्स इंडिया के IPL खेले थे। लेकिन जो घटना घटी 2008 में, जो मुंबई टेरर अटैक्स हमारे यहाँ पे हुए थे, जब ये अज, अजमल कसाब यहाँ पे आकर उन्होंने जो उन्होंने जो टेररिस्ट एक्टिविटी यहाँ पे की थी, जहाँ पे कई, कई सारे आपको हमें हमें पता है कि
उन, उन्होंने नहीं, उसने शायद।
उसने उसने I take my words back, तो हम हम क्रिकेटर्स के बारे में कहते तो उन्होंने कहते हैं, अभी निकल गए हम उससे।
<laughs> करेक्ट करेक्ट
तो तो अजमल कसाब उसने जो है सारे हमारे सिविलियंस को मार गिराया और बहुत बहुत ही बहुत ही ख़राब उसने काम वहाँ पे किया था। और उसके बाद एक लोगों की रिएक्शन आई थी, एक पब्लिक आउटक्राई या पब्लिक रिएक्शन आई थी कि हमें पाकिस्तानी खिलाड़ियों को IPL में नहीं खिलवाना चाहिए। और ये एक मेजर कारण था कि IPL को पाकिस्तानी खिलाड़ियों IPL में पाकिस्तानी खिलाड़ियों को बैन किया गया।
किया गया है। तो I think ये पाकिस्तानी अ, प, प, पाकिस्तानी क्रिकेटर्स के लिए बहुत बड़ा नुकसान है ये तो।
अभी अगर पाकिस्तानी खिलाड़ियों के लिए बहुत बड़ा नुकसान है जिससे वो अब तक उभर ही नहीं पाए हैं। अगर आप देखोगे तो वो उभर ही नहीं पाए। उनके कई अब तक अब हमने हमारे जो हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी, उन्होंने अब तक ऐसा कहा नहीं है कि क्या या वो कभी क्रिकेट के बारे में बात करते हैं नहीं, बट then उन्हें ये बात पाकिस्तान, स्पेशली पाकिस्तानी टीम को या पूरे पाकिस्तान को इतनी बात चुभती है कि IPL में उन्हें उनके प्लेयर्स को खेलने नहीं मिलता। वो उन्हें इतनी बात चुभती है कि जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर थे तो प्राइम मिनिस्टर होने के बावजूद भी उन्होंने ये भारत को क्रिटिसाइज़ किया था कि उन्होंने इमरान खान ने क्रिटिसाइज़ ये किया था कि इंडिया के पास, बीसीसीआई के पास जो फंडिंग पावर है, तो उस फंडिंग पावर के वजह से बीसीसीआई या इंडिया सिलेक्ट कर देगी किसको लेना है या किसको नहीं लेना है, और उसमें पाकिस्तान को सिलेक्ट नहीं करते। लेकिन हमारे यहाँ पे लोगों का नोशन ये है कि आ, नहीं चाहिए पाकिस्तानी खिलाड़ी, क्योंकि क्योंकि देखिए उन्होंने भी पाकिस्तानी भी उनके साइड पे पीएसएल स्टार्ट किया और वो उनके यहाँ पे एक ऐसा एक नैरेटिव है कि अगर पीएसएल में इंडियन खिलाड़ी खेल खेलते हैं तो पीएसएल बहुत इंटरेस्टिंग होगा। वैसे ही पीएसएल वैसे ही ipl में अगर पाकिस्तानी खिलाड़ी खेलते हैं तो तो ipl भी बहुत इंटरेस्टिंग है, ऐसा वो कहते रहते। लेकिन हमारे इंडिया में मैंने तो कभी किसी से सुना नहीं है कि पाकिस्तानी खिलाड़ी अगर इंडिया ipl में खेलते हैं तो हमारा ipl इंटरेस्टिंग होगा, या it's like हमें ज़रूरत नहीं है पाकिस्तानी प्लेयर्स की कि हमारे पास इनफ प्लेयर्स आते हैं, खेलते हैं, टैलेंटेड प्लेयर्स है।
प्लेयर्स की, करेक्ट करेक्ट, और टैलेंटेड प्लेयर्स है। और आई थिंक हमने कुछ ऐसे प्लेयर्स भी देखे हैं जो नेपाल जैसी कंट्री से आते हैं, या फिर नीदरलैंड के भी कुछ एक दो प्लेयर्स हैं, आयर, आयरलैंड के भी एक दो प्लेयर्स हैं जो पाकिस्तान से शायद छोटी क्रिकेटिंग कंट्रीज हो सकती है, लेकिन वहां से भी बहुत पोटेंशियल आ रहा है।
करेक्ट करेक्ट, आयरलैंड के भी है, नेपाल से भी है। करेक्ट करेक्ट करेक्ट
अफगानिस्तान एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है जहां से इतना बड़ा क्रिकेटिंग टैलेंट आ रहा है
करेक्ट। चल मैं आपको अगर एक मज़ेदार बात कहूँ तो अज़हर महमूद जो है, वो भी वो ipl खेले इंडिया के लिए, वो उसने खेला था IPL, but then after sorry Indian Premier League Azhar Mahmood खेला था एक साल।
India के लिए, मतलब India, right
Even during time Pakistan was banned from playing IPL, लेकिन सिंस वो यूके में रह रहा था और उसके पास यूके की सिटीजनशिप थी, तो इसकी वजह से as a foreign player he played for IPL Azhar Mahmood.
right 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 interesting interesting. मतलब तब वो ऐसा काउंट नहीं हुआ कि वो एक ब्रिट एक पाकिस्तानी नेशनल थे, ऐसा काउंट हुआ कि वो एक ब्रिटिश नेशनल थे और इसीलिए वो ipl में खेले।
तो करेक्ट करेक्ट, ब्रिटिश नेशनल है, राइट, ipl खेला।
इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग,
इसके अलावा अभी अभी ऐसा भी कहा जा रहा है कि मोहम्मद आमिर भी उसे वो भी उसे भी ipl खेलना है, क्योंकि और वो for that he has moved to British, he has moved to Britain right now, तो सो that उसको जो है वहाँ का सिटीजनशिप मिल सके एंड ऑल दैट. तो अभी इसलिए वहाँ के कई प्लेयर्स मूव हो रहे हैं यूके किसी और देश का रिप्रेजेंटेशन लेके,
right. तो I think ऐसा भी देख सकते हैं शायद हम दो तीन सालों के बाद कि आधी पाकिस्तान की क्रिकेट टीम रिटायर करके यूके जा रही है, वहां का पासपोर्ट लेके फिर ipl में खेल रही है।
वही शायद उनकी अब कोशिश जारी है, क्योंकि देखिए हमें पाकिस्तानी खिलाड़ियों की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उन्हें है, क्योंकि उन्हें है, क्योंकि अगर उन्हें उन्हें पैसों की ज़रूरत है और अगर अगर हम वहाँ जा हमारे प्लेयर्स पीएसएल खेलने जाते हैं तो उन्हें बहुत बेनिफिट होगा, जो कि उन्हें नहीं मिल रहा है।
उन्हें उन्हें, उन्हें पैसे कमाने हैं, नहीं मिलता। और वैसे पाक
और ऊपर से हमारे इंडियन प्रीमियर लीग में भी उन्हें खेलने नहीं मिल रहा है, वो तो और भी बात उन्हें चुभ रही है, बल्कि पूरे पूरे दुनिया से लोग खेलने आ रहे हैं, उन्हें ही नहीं खेलने मिल रहा है, तो वो ये है।
चु, चुभ रही है। मतलब ये ऐसा हो गया कि पार्क में सब बच्चे खेल रहे हैं और एक बच्चा <laughs> बच्चे को खेलने नहीं मिल रहा है।
हाँ,
पाकिस्तान की वैसी हालत है। तो आई थिंक जो हम सिचुएशन देख रहे हैं अभी, इंडियन प्रीमियर लीग एनीवेज बहुत सक्सेसफुल है, तो उसे पाकिस्तानी प्लेयर्स को लाने में इंटरेस्ट नहीं रखना चाहिए।
वैसी हालत। इट्स इट्स गिवन, ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत ही नहीं है, जो चीज़ें ज़रूरत नहीं है उसे हम क्यों करो, और इट्स नॉट नीडेड.
प्रसाद, एक और एक सवाल है जो बहुत सर्च हो रहा है, वो है शुड ipl बी बैंड? और ये आई थिंक ज़्यादा सर्च किया जाता है जब इंडियन क्रिकेट टीम वर्ल्ड कप जैसा टूर्नामेंट या आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप नहीं जीत पाती है, तब ये सवाल ज़्यादा आता है। और ये तब आता है जब ipl जस्ट शुरू होने वाली होती है या ipl एंड हो जाती है, क्योंकि ipl से कंट्रोवर्सीज भी काफ़ी हुई हैं।
देखिए देखिए ipl बैन करना चाहिए, ये जो ये जो लोग कहते हैं, ये तभी कहते हैं जब हमारी इंडियन टीम को किसी टेस्ट मैच में बड़े मार्जिन से हारती है या हम किसी वर्ल्ड कप में सेमीफाइनल में या फाइनल में हारते हारते हैं, उसी वक्त ipl के ऊपर उसका भांडा फोड़ा जाता है। ये मैंने कई बार देखा है। तो ipl को बैन करना अलग, ipl को बैन करना अलग, ये अलग चीज़ है, और वर्ल्ड कप हम क्यों नहीं जीत पा रहे वो एक क्वेश्चन अलग होना चाहिए। देखिए, उस दिन उस दिन मैंने पैट कमिंस की एक एक मैंने बात पढ़ी थी, तो उसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात उसने कही। तो वो ये कह रहा, पैट कमिंस ये कह रहे थे कि आ, अगर हमें लीग में किसी पार्टिसिपेट करना है तो हम हमें हमारे नेशनल टीम से एनओसी लेनी पड़ती है, ठीक है। वो ये कह रहा था कि अगर पिछले आगे के पाँच सालों में ऐसी सिचुएशन आ सकती है, ठीक है, कि अगर हमें नेशनल टीम से खेलना है तो हमें हमारी फ्रेंचाइज से एनओसी लेनी पड़े। तो अब ये ऐसी सिचुएशन अब हो रही है क्योंकि ये ये जो कैश रिच लीग्स अब जो अब जो आ रही है, कई सारी देशों से अभी आ रही है, तो उसकी वजह से जो इंटरनेशनल पूल है, फिर किसी भी देश का हो, वेस्ट इंडीज़ हो या ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, कोई भी हो, तो उनका ध्यान इंटरनेशनल क्रिकेट से भटक के इन लीग्स की ओर जा रहा है। तो मैं आपको एग्जांपल दूँ ट्रेंट बोल्ट का। ट्रेंट बोल्ट अभी जो है, अभी सीरीज चल रही है न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच, टेस्ट सीरीज चल रही चल रही है। तो न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने ट्रेंट बोल्ट को सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट प्रदान किया था, बट then उन्होंने वो कॉन्ट्रैक्ट डिनाई किया क्योंकि उन्हें नेशनल टी ट्वेंटी लीग जो जो शायद न्यूजीलैंड में खेली जाती है, तो वहाँ उन्हें खेलना था, तो इसलिए उन्होंने न्यूजीलैंड का क्रिकेट बोर्ड का कॉन्ट्रैक्ट भी डिनाई किया। तो इसलिए अब अब ये ऐसा हो रहा है कि अभी थोड़ा सा ये सॉकर की और सॉकर की तरह अब ये लीग क्रिकेट जा रहा है कि कि इसे इंटरनेशनल टीम्स को रिप्रेजेंट करना थोड़ा जो इम्पोर्टेंस कम दो और कैश रिच लीग्स की ओर जाओ।
जा रहा है, फुटबॉल की तरफ जा रहा है। करेक्ट करेक्ट करेक्ट। जैसा हमने देखा है Arsenal, Liverpool, Manchester United, Real Madrid जैसी टीम्स हैं, Paris Saint Germain, Barcelona, Inter Milan, AC Milan, ये सब टीम्स हैं जो जिनकी जो जो बीस टीमें होती हैं एक लीग में, और ये एक होम गेम खेलती है, अवे गेम खेलती है और पूरे साल खेलती है।
correct करेक्ट।
जो अगस्त में लीग स्टार्ट होती है इंग्लिश प्रीमियर लीग में, जिसमें जो जो मैंने आपको कहा उसमें काफ़ी बड़े प्लेयर्स खेलते हैं, और ये लीग स्टार्ट होती है अगस्त में, ये लीग एंड होती है मई महीने में, और इसी दौरान बीच में इंटरनेशनल गेम्स या इंटरनेशनल फ्रेंडलीज या इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स होते हैं, जैसे world cup, Euro cup, Africa cup, cup of nations. तो ऐसा देखा गया है हम लोगों ने, हम हमने दैट अभी जैसा आपने कहा ipl टीम्स भी इसी शायद चीज़ में इन्वॉल्व हो जाए और ऐसा भी वक्त आ जाए कि इस पूरे साल ipl जैसा टूर्नामेंट चलता रहे और बीच में इंटरनेशनल गेम्स हो, ऐसा हो सकता है, राइट?
ऐसा हो सकता है, लेकिन अब अगेन वो प्लेयर वो प्लेयर पे डिपेंड करता है कि उसे नेशनल टीम के लिए कितना खेलना है और कैश रिच लीग्स में जो पैसा मिलता है तो उस उस पैसे के पीछे उसे भागना है। वो अगेन वो प्लेयर के ऊपर डिपेंड करता है। अब मैं आपके सवाल के ऊपर वापस आना चाहूँगा कि क्या ipl बैन होना चाहिए, तो मेरा मेरा आंसर होगा नहीं, क्योंकि ये प्लेयर के ऊपर डिपेंडेंट है, उसकी थिंकिंग कैसी है। ipl अगर वो मनी ओरिएंटेड उसकी अगर सोच है, ठीक है, वो अगर सिर्फ क्रिकेट से पैसे कमाना चाहता है, अपने देश के लिए रिप्रेजेंट नहीं करना चाहता है, तो वो तो वो श्योरली वो लीग्स खेले। हर एक क्रिकेट बोर्ड के पास उनकी एक खुद की एक उनकी एक सिस्टम है जहाँ से नए खिलाड़ी वो लेके आ सकती है। सो मुझे नहीं लगता कि ipl बैन करना चाहिए, not at least at this stage, जब चौदह साल बीत गए हैं तो ipl तो बैन हो ही नहीं सकता।
अगला क्वेश्चन मेरा ये है जो बहुत सर्च हो रहा है सर्च हो रहा है और ये तब सर्च होता है जब कोई ipl टीम किसी बड़े मार्की प्लेयर को साइन करती है और अनफॉर्चुनेटली वो इंजर हो जाता है, उसके ऊपर बहुत बड़ी बिड लगती है और वो करोड़ों रुपए होते हैं और पता चलता है, न्यूज़ में आता है कि वो इंजर हो गया है और फिर अब वो ipl नहीं खेलने वाला है। और बहुत सारे लोगों को ये जानने में इंटरेस्ट है कि क्या उस प्लेयर का उस प्लेयर को पैसे मिलते हैं, क्योंकि वो इंजर है तो ऑब्वियसली वो नहीं खेल सकता है, तो क्या उसे वो पैसे मिलते हैं? ये क्वेश्चन बहुत सर्च हो रहा है, तो क्या है इसका जवाब?
देखिए, जब भी कोई टीम किसी प्लेयर को साइन करती है, ठीक है, तो इसमें तीन पहलू है। फर्स्ट पहलू ये है कि अगर वो प्लेयर टूर्नामेंट में या उस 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 ट्रेनिंग कैंप में पार्टिसिपेट होने से पहले ही अगर वो इंजर्ड होता है, ठीक है, तो उसे ही डजेंट गेट पेड, उसे उसे पेमेंट नहीं मिलती है। अगर वो अगर वो पार्टिसिपेट करता है, अगर वो कैंप का हिस्सा बनता है या तो फिर वो कुछ दो या तीन मैचेस खेलता है और अगर वो इंजर्ड होता है, तो उस वक्त सबसे पहले उस फ्रेंचाइज टीम को उसके सारे मेडिकल एक्सपेंसेस कवर करने होते हैं और उसके अलावा उसका जो पेमेंट है वो उसे देना पड़ता है। अगला पहलू ये है कि अगर कोई टीम, अगर कोई प्लेयर कहता है कि मुझे आ, मुझे नेशनल ड्यूटीज़, अगर कोई इंग्लैंड का प्लेयर है, उसे वो कहता है कि मुझे इंग्लैंड के लिए खेलने जाना है और मैं आ, जो हमारे चौदह मैचेस होते हैं, चौदह में से मैं सिर्फ छः मैचेस के लिए ही रिप्रेजेंट कर पाऊँगा फ्रेंचाइज को और बाकी के टाइम मैं मैं यहाँ से चला जाऊँगा, तो उस केस में उस प्लेयर को franchise team pro rata basis पे उसको उसका पेमेंट कर देती है। तो ऐसा नहीं है कि पेमेंट जो होता है, बट अपनी अपनी टर्म्स पे कितना उसने उसने रिप्रेजेंट किया है उस हिसाब से उसको पेमेंट मिलती है।
मतलब ये तो कॉन्ट्रैक्ट जैसा होता है कि जैसे ipl के पहले अगर पता चल जाता है कि प्लेयर इंजर होने हो गया होता है तो उसके लिए कोई सर्टन अमाउंट, फिर ड्यूरिंग द टूर्नामेंट अगर वो इंजर होता है तो एक सर्टन अमाउंट, और फिर बाद में वैसा वैसा एक अलग अलग अमाउंट।
यस यस वो उस हिसाब से जो ड्राफ्ट जो प्लेयर्स को दिया जाता है, जो फ्रेंचाइज टीम ड्राफ्ट देती है, उस ड्राफ्ट में सारे सब कुछ वो टर्म्स एंड कंडीशंस लिखे रहते हैं।
ipl में ऑक्शन तो हर साल होता है। आ, कुछ प्लेयर्स होते हैं जो एक ही ipl फ्रेंचाइजी के लिए काम कंटिन्यू करते हैं, खेलते हैं। मैंने कहा काम करते हैं, what I am trying to say is खेलते हैं। जैसे हमने देखा अंबाती रायडू काफ़ी वक्त तक मुंबई इंडियंस में थे, फिर वो काफ़ी वक्त तक चेन्नई सुपर किंग्स में भी थे। तो क्या उन्हें हर साल ऑक्शन का कुछ सर्टन अमाउंट मिलता है या उनका सैलरी होता है? वो पैसे कैसे कमाते हैं वैसे प्लेयर्स?
देखिए, अगर कोई प्लेयर है जिसको जिसको अगर कोई फ्रेंचाइज टीम समझो फॉर एग्जांपल दस करोड़ के लिए खरीदती है।
जैसे मैं मैं पूछने जा रहा हूँ, क्या कोई प्लेयर जब रिटेन हो जाता है तो क्या उसके लिए उनको पैसा मिलता है हर साल?
जी हाँ, जी हाँ। तो कैसा होता है कि जब भी कोई टीम किसी प्लेयर को रिटेन करती है या उसे खरीदती है, ठीक है, समझो फॉर एग्जांपल किसी प्लेयर को दस करोड़ के लिए उन्होंने खरीदा है, तो वो जो दस करोड़ का अमाउंट होता है होता है वो उस सीज़न के लिए ही होता है। वो ऐसा नहीं होता कि दस करोड़ अगर हम उन अगर फ्रेंचाइज टीम ने उस प्लेयर के साथ तीन साल का समझो कॉन्ट्रैक्ट किया है, तो वो दस करोड़ तीन साल के लिए नहीं होते हैं, वो तीन साल में हर साल उसे दस करोड़ दिए जाते हैं।
ओके,
तो वो ऐसा नहीं होता कि वो वो जो दस करोड़ एक सीज़न स्पेसिफिक ही होता है कभी भी।
राइट राइट राइट। तो सीजन खत्म, अगले साल जब वो प्लेयर का रिटेंशन होता है, क्योंकि उसका एक अमाउंट बनता है, तो वो अमाउंट फिर से उसे मिलता है मिलता है।
यस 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 उसे पे किया जाता है।
तो ये था हमारा ipl के मोस्ट सर्च क्वेश्चंस का पॉडकास्ट। अगर ये पॉडकास्ट आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमने जियोपॉलिटिक्स के ऊपर और इंडिया की हिस्ट्री के ऊपर काफ़ी सारे पॉडकास्ट बनाए हैं और हम बनाते रहेंगे ऐसे पॉडकास्ट जिससे आपकी लाइफ में वैल्यू ऐड हो और आपको कुछ नया सीखने मिले और जानने मिले। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि हमें कुछ नया करना है और भारत को बेहतर बनाना है। थैंक यू और जय हिंद।